मित्रो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रोज मर्ना की जिन्दगी में हम क्या गलतियां करते हैं जिसके कारणवज मा लक्ष्मी और धन के राजा खुबेर हमारे घर पर निवास नहीं करते हैं हमारी जेब हमीसा खाली रहती है हम आर्थिक तंगी से जूजते रहते हैं ऐसी छोटी छोटी गलतियां आप अगर नहीं करोगे तो मा लक्ष्मी आपकी घर में निवास अवश्य करेंगी तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ में गंटी के निसान पर भी क्लिक कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें हमारी आने वाली वीडियो के मित्रो पहुत छोटी-छोटी सी यह गलतियां हमसे होती रहती हैं रोज उपसंकेत नहीं हैं ऐसी इस्तिती में मालक्षमी आपके घर में आने से बच जाती हैं वो आना पसंद नहीं करती हैं तो इसके लिए अपने घर के तरवाजों में तेल लगाते रहें ताकि उनसे किसी भी तरह कि कोई अवाज ना आये कोई भी नेगेटिव एनरजी वहां स से चल बहता जा रहा है तो उसे तुरंत ठीक करा लें क्योंकि ऐसी इस्तिती में भी मालक्षमी घर में निवाज करना पसंद नहीं करती हैं और सनिवार के दिन अपने घर की साफ सफाई अच्छे तरीके से जरूर करें इसके अलावा भीकारी को दान पुन करते रहें और हो सके तो रोजमरा की जिंदगी में जब आप पूजा पाठ करते हैं तो एक दीपक को अविस्य जलाएं दीपक में एक कलावा डालें और देशी घी या सरसो के तेल से उसे प्रजवलित करें मालक्षमी के सामने इसके अलावा अगर आप कारोबारी हैं या फिर कोई जौब क करते हैं या नौकरी करते हैं तो वहां से प्राक्त हुआ पैसा या आपकी सैलरी का कुछ हिस्सा मा लक्षमी के लिए अवस्य निकालें और उसको अपने पूजा स्थल पर रख दें इसके अलावा अगर आप क्र overlap करते हैं तो ऐसे मां मालक्षमी आपके घर पर निवास नह लेकर पूजा स्थल पर रख दीजिए अगर इस तरह की छोटी छोटी आप कार्य अपनी रोजमर्णा की जिंदगी में करते रहेंगे तो मालक्षमी और धन के राजा खुबेर आपके घर पर आवस्य निवास करेंगे और आपकी आर्थिक तंगी हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और आपकी जेब आपका पर्स हमेशा धन से भरा रहेगा और आपके घर में सुक्ष सम्रद्धी सान्ती बरकरार रहेगी और दिन ओदिन बढ़ती चली जाएगी मित्रो अगर यह वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज लाइक कीजिए और अपनी मित्रो और परिवार जनों के साथ शेयर कीजिए आज के लिए इतना ही